दिल्ली में पल्यूशन इस टाइम काफी ज़्यादा हो गया है हम सब लोग पल्यूशन की वज़े से काफी तकलीफ में हैं पूरी दिल्ली के लोग दिल्ली सरकार और दिल्ली के लोग अपनी तरफ से पल्यूशन को कम करने के लिए कई कदम उठा रहे हैं पिछले पांच साल में भी हम सब लोगों ने मिलके कही कदम उठाए जिसकी वज़े से दिल्ली में pollution कम भी हुआ 25 percent इस साल भी दिल्ली सरकार ने कही सारे कदम उठाए हैं जैसे thermal power plants जितने हैं दिल्ली में जिनकी वज़े से pollution होता था सब बंद कर दी गए हैं 95% जो दिल्ली में इंडस्ट्रीज हैं, वो जो फ्यूवल का इस्तेमाल करती थी, वो पॉलुशन किया करता था, तो 95% इंडस्ट्रीज में फ्यूवल चेंज कर दिया गया है और अब वो नॉन पॉलुटिंग फ्यूवल इस्तेमाल करती है, इस साल हमने पराली को, दिल्ली न बोजर का उसके अभी तक के नतीजे बहुत अच्छे आएं लेकिन फिर भी अभी थोड़े दिन और इंतजार करके सारे नतीजों को मैं आपके सामने रखूंगा और अगर ये सक्सेस्फूल हो जाता है तो शायद पराली से जो धुआ उठता है उससे अगली साल तक फिर इसक आएं हमने एवी पॉलिसी एलेक्ट्रिक वेहिकल पॉलिसी लाँच किये जो कि पूरी दुनिया की सबसे प्रोग्रसिव पॉलिसी है ट्रांस्प्लेंटेशन पॉलिसी लाँच किये आज हम ग्रीन डेली एप लाँच कर रहे हैं हमारा मकसद है कि दिल्ली के एक-एक नागर को इसमें शामिल किया जाए सरकार जितनी मर्जी कोशिश कर ले लेकिन कोई भी बड़ा बदलाव तब तक नहीं आ सकता जब तक कि उसके साथ जंता ना जुड़े तो आज हम ग्रीन डेली एप लाँच कर रहे हैं इस एप को आप अपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं अभी यह केवल एंड्रॉइड पर है हम कोशिश कर रहे हैं कि बाकी प्लैट्फॉर्म पर भी थोड़े दिन में आ जाए इसमें आप किसी भी तरह की पॉलूशन की कम्प्लीन कर सकते हैं आपने आप देख रहे हैं कहीं जा रहे हैं आप आपने देखा कि कूड़ा जल रहा है आप वहीं पे उसकी फोडो खिचके उसको अपलोड कर दीजिए उसकी वीडियो बना थे उसको अपलोड कर दी具 और उसकी कंप्लीन कर दीजे इस एप के जरीए आप देख रहे हैं कहीं इंड्स्ट्रियल मेरे है कहीं कोई वेहिकल है वह वहिकल बहुत जादा पॉल कर सकते हैं आप इसमें वीडियो अप्लोड कर सकते हैं आडियो अप्लोड कर सकते हैं फोटो अप्लोड कर सकते हैं और जब आप अप्लोड करोगे तो आपकी लोकेशन जहां से आप अप्लोड कर रहे हो वो आटोमाटिक लोकेशन आ जाएगी ताकि हमें पता चल सके कि exactly कहां पे वो धुआ फैल रहा है और आपकी complaint automatically उस विभाग के पास पहुंच जाएगी जिस विभाग को उस पे कारवाई करनी है उस विभाग को उस complaint के उपर time bound तरीके से कारवाई करनी होगी हर किसम की complaint की हमने timeline लिखी है ये इतने घंटे में solve होनी चाहिए ये इतने घंटे में solve ह नहीं होगी वो विभाग जब complaint solve कर देगा तो विभाग उसमें complaint में डालेगा अपनी विभाग भी photo खींच के डालेगा दिखाने के लिए कि हमने complaint solve कर दिया है लेकिन फिर भी अगर नागरिक satisfied नहीं है complaint के solve होने से तो वो नागरिक उस complaint को reopen कर सकता है और कह सकता है कि मैं इ satisfied नहीं हों कम्प्लेंस को solve करने के कौन सी complaint आई कितनी solve होई इसकी सारी monitoring हमारा जो green war room हमने बनाया है secretariat में वो 24 by 24 by 7 काम करता है वहां से एक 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 के complaint की monitoring की जाएगी कि complaints solve हो रही है या नहीं हो रही है और 70 green marshals नुक्त किये गए हैं वो भी इन सभी complaints को जो complaints green daily app में आया करेंगी इन सभी complaints को solve करने में मदद करेंगे मैं समझ सकता हूं कि शुरू शुरू में कुछ दिक्कते आ सकती हैं जो भी दिक्कते आए अब हमें जुरू बताईएगा उनको इस app में जो भी दिक्कते आए हम इनको ठीक करने के कोशिश करेंगे और इस app के जर एक साथ और नागरिकों को एक साथ प्रोदूशन के विरुध युद्ध छेडा जाए अब आपको एक वीडियो दिखाते हैं यह वीडियो आपको exactly explain करेगा कि किस तरह से आप इस app को इस्तिमाल कर सकते हैं झाल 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 झाल